आप सभी को नमस्ते। प्रिय साथियों, मध्यप्रदेश में पंचायतों के चुनाव की घोषणा हो चुकी है और हमारे राज्य के बावन जिलों में तीन चरणों में चुनाव संपन्न होंगे। पहला चरण 25 जून को, दूसरा 1 जुलाई को और तीसरा चरण 8 जुलाई को संपन्न होगा। हमारे राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत राज प्रणाली है, जिसमें ग्रामीण स्तर पर ग्राम पंचायत, जनपद स्तर पर जनपद पंचायत और जिला स्तर पर जिला पंचायत की व्यवस्था की गई है। ये जो चुनाव होंगे ये मतपत्र प्रणाली पर आधारित होंगे, यानी बैलेट पेपर सिस्टम से आपको वोट देकर अपने उम्मीदवार का चयन करना होगा। ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत और जिला पंचायत, इन तीनों स्तरीय पंचायतों के लिए चुनाव एक ही दिन संपन्न होंगे। अतः मतदाताओं की सुविधा के लिए प्रत्येक पद के लिए जो मतपत्र बनाया जाएगा उसका एक अलग रंग तय कर दिया गया है, ताकि हम आसानी से मतदान कर सकें। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि पंचायत स्तर पर पंच और सरपंच दोनों को चुनने का अधिकार मतदाताओं को दिया गया है, यानी पंच और सरपंच पद के लिए चुनाव प्रत्यक्ष मतदान प्रणाली से होंगे। जनपद और जिला स्तर पर हमें सदस्यों का चुनाव करना है, यानी हम जनपद सदस्यों और जिला पंचायत के सदस्यों का चुनाव करेंगे। फिर जनपद पंचायत के सदस्य और जिला पंचायत के सदस्य अपने में से ही अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव करेंगे। यानी आप समझ गए होंगे कि पंच, सरपंच, जनपद सदस्य और जिला पंचायत के सदस्य के लिए हमें मतदान करना होगा और चारों प्रकार के पदों के लिए अलग-अलग रंग के मतपत्र तैयार किए गए हैं। आप जान लीजिए कि यदि जब आप पंच पद के लिए चुनाव करने हेतु तो आगे बढ़ेंगे तो आपको सफ़ेद मतपत्र प्राप्त होगा, यानी पंच के लिए सफ़ेद मतपत्र तैयार किया गया है। सरपंच पद के लिए नीला मतपत्र तैयार किया गया है। नीले रंग के मतपत्र पर आपके क्षेत्र के पंचायत के उम्मीदवारों के नाम होंगे। इसी तरह से जनपद सदस्य के मतपत्र के लिए पीला रंग चुना गया, तो पीले रंग के मतपत्र पर जनपद सदस्य के लिए चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के नाम होंगे। उनमें से आपको अपनी इच्छा अनुसार उम्मीदवार का चयन करके उसके नाम के समक्ष अपने चुनाव का चिन्ह लगाना होगा। जिले पंचायत के सदस्य के लिए गुलाबी रंग के मतपत्र का निर्धारण किया गया है। इस तरह से आप ध्यान रखिए कि पंच के लिए सफ़ेद, सरपंच के लिए नीला, जनपद सदस्य के लिए पीला और जिला सदस्य के लिए गुलाबी रंग का मतपत्र होगा। आशा है यह जानकारी आपको काम आएगी। जो युवा प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी प्रतियोगी परीक्षाओं में इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो वो भी इन्हें ध्यान से याद रख लीजिए। यह करियर एडवाइस चैनल है और मतदाता जागरूकता की प्रक्रिया में यह पहला वीडियो इस चैनल के द्वारा आपके समक्ष प्रस्तुत किया गया है।
इस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी और उनकी पूरी टीम का बहुत बहुत धन्यवाद कि मुझे यह महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ साझा करने का अवसर मिला। आप सभी को नमस्ते, शुभकामनाएं।